हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाते हैं इंस्टेट बेड शम्जम यह बहुत ही एजी रेसिपी है इसके लिए हमें ज्यादा चीजों की भी जरूरत नहीं है इसे आप बड़े ही आसानी से और जल्दी बना सकते हैं यह खाने बड़ी टेश्टी लगती है तो चलिए हम सुरू करत है उसे बनाने के लिए चाहिए हमें ब्रैड जाइस मावा में शूगर सीरप के लाइची पाउडर राइफूर स मैंने पिस्ता और काजू लिए हैं पिस्यूइ छी थोड़ी सी निटेश्टी है सबसे पहले हम जाएड के श्टाइस काटते हैं इस तरह ब्रैड के किनारे को निकाल के अलग कर देते हैं सारे ब्रैट के किनारों को इसी तरह निकाल के अलग कर लेंगे इस तरह हमने सारे ब्रैट के किनारे काट कर अलग कर लिये हैं सारे अब हमने ये मावा लिया है उसमें हम शुगर डालेंगे एक चम अचे मैंने पिज्योई चीनी डाली है ड्राइ फूर्स में मैंने काजू लिये हैं आप अपनी मर्जी से कुछ और भी ले सकते हैं इने अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब थोड़ा साम इसमें इलाइची पाउडर डालेंगे इलाइची पाउडर से बहुत अच्छी खुस भूआ जाती है अगर आप पसंद करते हैं तो जरूर डालें अगर आपको पसंद नहीं है तो न डालें यह शुगर सीरप है, इसमें मैंना थोड़ा इलाशी पाउडर डाला है, आपके पास अगर केबडा या रोज एसेंस हैं तो आप वो जरूर डालें, बहुत अच्छी कुस भूआती है, अब ब्रैड स्लाइस के उपर हम यह मावा लगाएंगे, और इसे इस तरह से कुछ दवा लेंगे, यहां मैंने चम-चम बाला लुक देने के लिए एक ब्रैड को ही फोल्ड करके बनाया है, अगर आप चाहें तो अलग-अलग दो स्लाइस लेकर वी बीच में मावा रखके भी बना सकते हैं, इस तरह थोड़ा सा इसे दवा लेंगे, और सारे स्लाइस इस तरह तयार कर लेंगे हम, यह देखिए हमारे सारे चम-चम रेडी हैं, आप हम इने डालेंगे शोगर सीरप में, इस तरह शोगर सीरप में बस थोड़ा सा डाल के निकाल लेना है, ज्यादा दिर तक नहीं रुकना हैं क्योंकि यह टूपने लगेगा ब्रैड है, इसी तरह सारे चम-चम हम तयार कर लेंगे, इस तरह हमारे सारे ब्रैड चम-चम तयार हैं, आप हम इने थोड़ा गार्निश करेंगे काजू और पिस्ता से, जिससे हमारे ब्रैड चम-चम बहुत सुन्दर लगेंगे, अब थोड़ी देर के लिए हमेने सेट करने के लिए रखेंगे फ्रीज में पंदमनेट फ्रीज में रखने के बाद हमेने निकालेंगे और इस थारा से सर्फ करेंगे, सर्फ करने से पहले इसमें दो चमच या आप अपनी मरजी से शुगर सीरप डालने, खाएं और सभी को खिलाएं, ये सब को बहुत पसंद आएंगे, एक बार जुरू ट्रै ही करें, अब अब टेस्टी और इजी चम-चम के लिए एक लाइक तो बनता है ना, तो प्लीज ल